साथियों, आज त्रिपुरा में जो सरकार है वो गरीब का दुख भी समचती है और गरीब के लिए सम्वेदन सिल भी है हमारे मिडिया वाले साथी इसकी बहुत चर्था नहीं करते इसलिए मैं आज एक उदान देना चाहता हूँ जब त्रिपुरा में पीएम, आवास, योधना, ग्रामीर उस पर काम शुरू हुआ तो एक मुश्किन आई कच्चे गर की सरकारी परिभासा से पहले जो सरकार यहां थी उसने विवस्ता बनाई थी कि जिस गर में लोहे की चादर से बनी छत होगी, उसे कच्चा गर नहीं माना जाएगा यानि घर के अंदर की सुविदाए बले ही जरजर हो, दिवारे मिट्टी की हो लेकिन छत पर लोहे की चादर होने बर से उस गर को कच्चा नहीं माना जाता था इस वज़र से त्रिपूरा के हजारों ग्रामिन परिवार पी-एम आवास योजना के लाप से बन्चित थे मैं प्रसंसा करूँगा मेरे साथी विपलोग देव जी की क्योंकि वो इस विशय को लेकर के मेरे पास आए केंद्र सरकार के सामने उन्हें सारी जीत जीजे उन्होंने रखी सबूतों के साथ रखी इसके बाद भारत सरकार ने भी अपने नियम बढ़ले परिवाशा को भी बदल दिया और इस वज़े से त्रिपुरा के एक लाग असी हजार चे अधिक गरीब परिवारों को पक्के घर का हकदार बनाया गया अभी तक त्रिपुरा के पचास जार चे अधिक साथियों को पक्का घर मिल भी चुका है देड़ लाज से अधिक परिवारों को हाल में ही अपना घर मनाने के लिए पहली किस्त भी जारी की है आप अंदाजा लगा सकते हैं पहले की सरकार कैसे काम करती थी और हमारी डबल इंजिन की सरकार कैसे काम कर रही थी अगर जारी में हमारी जारी की सरकार जारी के वेस्थ उन्हम